ओम शांति। और अब हम सुनेंगे 21वें मई के ईश्वरीय वरदान के बारे में, जहाँ पर परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम सारे ज्ञान को समझ करके ड्रामा के जो सीक्रेट्स परमात्मा ने आकर के हमें रिवील करे हैं, खुलासा किया है कि बच्चे मैंने ड्रामा ऐसे बनाए हैं। तो जैसे डायरेक्टर होता है उसको पता होता है कि शुरुआत कैसी होगी, कौन आएगा, कौन सा एक्टर आएगा, फिर उसके अंदर इंटरवल होगा, इंटरवल के बाद में लास्ट में सीन आएगा जहाँ पे विलन आएगा, लड़ाई होगी। उसी तरीके से परमात्मा कहते हैं ये उसी तरीके से ये ड्रामा, ये दुनिया का ड्रामा बना हुआ है, यहाँ पे 700, 800, 900 करोड़ आत्माएं ये ड्रामा में पार्ट ले रही हैं। तो ये ड्रामा का भी तो डायरेक्टर परमात्मा पिता है ना, जनरेटर, ऑपरेटर, डिस्ट्रॉयर, तो जी ओ डी गॉड। तो वो कैसे रचते हैं, कैसे इस दुनिया में स्वर्ग की स्थापना करके उसको ऑपरेट करते हैं, और जब स्वर्ग खत्म होकर के नर्क बन जाती है दुनिया, तो उसको कैसे डी से destroy, so G O D God, generator, operator, destroyer बन जाते हैं। तो परमात्मा इसी तरीके से सारे राज को जब हमें खुलासा कर देते हैं तो हमारे अंदर चिंता नहीं आनी चाहिए, हमारे अंदर कोई स्ट्रेस नहीं, कोई टेंशन नहीं, ये क्यों हुआ, ये ऐसे नहीं होना चाहिए था, ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, इस तरीके से नहीं करना चाहिए था उस व्यक्ति को, ये क्वेश्चन आ नहीं सकते, क्योंकि हमें सारे राज पता चल गए हैं। तो जिसको राज पता चल जाते हैं वो नाराज नहीं हो सकता किसी से। परमात्मा कहते हैं वरदान में, ड्रामा के हर राज को जान, सदा खुश राजी, राज को जाने से खुश राजी रहने वाले नॉलेजफुल त्रिकालदर्शी भवा। त्रिकाल मतलब कि तीनों कालों के बारे में जान लिया आपने, कि आपको पता चल गया कि पास्ट में जो हुआ है, आपके पीछे पूर्व जन्मों में जो जो किया है आपने, और अभी आप जो करेंगे और आगे जो होने वाला है, वो सब कुछ आपको खुलासा कर दिया गया है। अब हमें उसी तरीके से चलना है। परमात्मा ने अपनी रचना करी हुई रचना करी हुई इस दुनिया के राज को बता दिया है, जो लॉज हैं बता दिए हैं। अगर हम उसके अनुसार चलेंगे तो हमारा कल्याण है, अगर हम उसके विपरीत चलेंगे तो हम अपना ही सर के ऊपर भस्म करना है, जैसे भस्मासुर हो जाते हैं, तो हम अपना ही अकल्याण कर बैठेंगे। तो परमात्मा कहते हैं जो बच्चे, हम आत्मा उनके बच्चे हैं ना, नॉलेजफुल और त्रिकालदर्शी है, जिनको सारा ज्ञान हो चुका है, परमात्मा कौन रहे हैं, कहाँ रहते हैं, कैसे दिखते हैं, हम कौन हैं, और ये दुनिया का रच, रचना कैसे हुई है, कौन किस किस के किरदार कैसे हैं, कौन पहले आएगा कौन बाद में आएगा, और फिर त्रिकालदर्शी तीनों काल को जान लिया, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, भूतकाल वर्तमान काल और भविष्य काल को भी पहचान लेंगे कि होने क्या वाला है इस ड्रामा में आगे। तो जब सारे पेपर्स लीक हो चुके हैं तो फिर क्या होगा, मूड ऊपर नहीं हो सकता, आपके अंदर टेंशन नहीं आ सकती, आपके अंदर क्वेश्चंस नहीं आ सकते, क्यों क्या कैसे। तो त्रिकालदर्शी हैं, वे कभी नाराज नहीं हो सकते, भल कोई गाली भी दे, इंसल्ट कर दे तो भी राजी, क्योंकि जिसको राज पता है, जो कि योगी आत्मा है, राजयोगी आत्मा है, उसको कभी इंसल्ट इंसल्ट फील नहीं होगी, उसको वो फूल जैसे महसूस होंगे।
फिर भल कोई गाली भी दे, इंसल्ट कर दे तो भी राजी, क्योंकि ड्रामा के हर राज को जानने वाले, ये क्यों हो रहा है उसको ये पता रहेगा उस राज्यों की आत्मा को। नाराज नहीं होते, क्योंकि जिसको राज नहीं पता वो नाराज हो जाता है, वो राजी नहीं रहता। नाराज वो होता है जो राज को नहीं जानता है। इसलिए सदैव ये स्मृति रखो कि भगवान बाप, भगवान क्या बन गए हमारे बाप हैं, हमारे के बच्चे बनकर भी राजी नहीं होंगे तो कब होंगे? क्योंकि परमात्मा ने सारे राज बता दिए, उसमें भी अगर भरोसा नहीं करेंगे तो अगर राजी नहीं होंगे, उन राजों को समझेंगे नहीं, उनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो हम हमेशा नाराज रहेंगे। ऐसे क्यों हो गया, ऐसे नहीं करना चाहिए था, ऐसे मैंने तो नहीं बोला था, ऐसे तो नहीं होना चाहिए था, उसने ऐसे क्यों समझ लिया, उसने ऐसे क्यों बोल दिया, क्यों हमें राज नहीं बताया। हमें हर एक आत्माओं का अपना अपना पार्ट है, हर एक आत्मा के अपने अपने संस्कार हैं, हर एक आत्मा ने अपने अपने कुछ कमियां कमजोरी हैं जो कि कारण से वो भोगती हैं अपनी भोगनाएं, तो उस कारण से जो हो रहा है हो रहा है, हमें साक्षी होकर के देखना है। हमें राज बता दिया, हमें नॉलेज बता दी परमात्मा ने आत्मा की। फिर परमात्मा कहते हैं राजी नहीं होंगे तो कब होंगे? तो अभी जो खुश भी है, राजी भी है, वही बाप के समीप और समान है। जो परमात्मा से खुश हैं, जो परमात्मा के ज्ञान से राजी हैं, उसको अप्लाई करते हैं हर सिचुएशन में, वही जाकर के समीप और समान होंगे परमात्मा के। क्योंकि परमात्मा ऊपर बैठ करके सारे नीचे नाटक को देख रहे हैं। हम यहाँ पे देख रहे हैं, हाय इसने बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया, हाय यहाँ पर इतने लोगों को मार दिया, हाय एक ऐसा इंसान है इसने युद्ध छेड़ दिया। परमात्मा कहते हैं मैं ऊपर देख करके देख रहा हूँ कि मुझे पता है कि कोई मर रहा नहीं है, आत्मा शरीर छोड़ रही है, हाँ तकलीफ होती है जरूर, लेकिन वो कर्मों का हिसाब किताब है जो कि हम नहीं जानते, क्योंकि हम प्रेजेंट को देख रहे हैं, हम तीनों कालों को नहीं देख रहे हैं कि उस आत्मा ने पास्ट में क्या किया होगा जिस कारण से उसके साथ ये हो रहा है, यूक्रेन की आत्माओं ने क्या किया होगा जिस कारण से उनके साथ में ये हो रहा है। परमात्मा कह रहे हैं ये सब कुछ खेल में आत्माओं के कर्मों के हिसाब किताब उनको मिल रहे हैं। आप तीनों कालों को देख करके अगर सोचेंगे तब आपको लगेगा हाँ जो हो रहा है वो कर्मों के सिद्धांतों के अनुसार हो रहा है, सही गलत फिर कुछ होगा नहीं उसके अंदर। आप साक्षी होकर के देखेंगे। तो ये कैसे देखें, कैसे इस चीज़ को हम महसूस करें, इसलिए आपको ब्रह्मा कुमारी इसका सात दिन का कोर्स करना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ ओम शांति।